Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूँ आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Class5 की English की बुक Mariglod से यूनिट 7। और यूनिट 7 में बच्चों ये जो हम पढ़ने वाले हैं एक छोटी सी स्टोरी है, पोएम है जिसे आप कह सकते हो, और इसमें बहुत ही उल्टी पुल्टी चीज़ें हैं इसके अंदर, यानी कि जो नॉर्मल हम लोग जो रीडिंग करते हैं बच्चों आज उससे उल्टा है। यानी कि मैं पढ़ाऊंगा आपको बाद में, पहले क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा, ठीक है। और जब स्टोरी पढ़ोगे इसके अंदर, यानी एक पोएम है आपके लिए एक्चुअल में ये, लेकिन पोएम के अंदर एक ऐसी जगह के बारे में बात की जा रही है जहां सब कुछ उल्टा पुल्टा है। क्या है? उल्टा पुल्टा है। कैसे? अब जैसे देखो टाइटल जो है इस पोएम का है वो है Topsy TurvyLand, यानी कि एक अजीब सा नाम है, मतलब कुछ अलग सा ही नाम है इस जगह का। अब जगह का नाम अजीब इसलिए है क्योंकि यहाँ चीजें भी अलग अलग है। कैसे, वो तो मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सब बच्चे रिप्लाई करोगे भाई, क्योंकि आज तक भाई बहुत कम बच्चे ऐसे हैं जो रिप्लाई करते हैं। कुछ बच्चे तो रेगुलर बेसिस पे रिप्लाई करते हैं और कुछ कभी रिप्लाई नहीं करते। तो भाई आज उन बच्चों की बारी है जिन्होंने कभी कमेंट नहीं किया है वीडियो के नीचे, आज भाई जरूर कमेंट करना, ठीक है। चाहे मम्मी पापा की हेल्प लेनी पड़ी ले लेना भाई, क्योंकि आज मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। क्या है क्वेश्चन? देखो भाई, सबसे पहले क्वेश्चन ये है, have you ever throw your school bag on your bed? क्या भाई आपने अपने स्कूल बैग को कभी थ्रो किया, यानी कि फेंका है कि स्कूल से आए बस छुट्टी हो गई और फटाफट घर पहुंचे और अपना स्कूल बैग फेंक दिया हो, ऐसा कभी किया आप लोगों ने? हम्म, वैसे तो सब बच्चे कहेंगे नो, लेकिन भाई मुझे मालूम है एक ना एक बार आप लोगों ने ये काम जरूर किया होगा। जैसे ये बच्चा आपको दिख रहा है, इसने अपना बैग बेड के ऊपर जैसे तैसे फेंक रखा है। ये देखो पिक्चर में फेंक रखा ना, इसकी जो बुक है वो नीचे गिर गई और कुछ बुक गिरने वाली है भाई। क्यों? क्योंकि इस बच्चे ने स्कूल से आते ही अपना बैग फेंक दिया है। तो भाई आप लोग बताना भी, आपने भी ये काम किया है कभी? अब बहुत बच्चे कहेंगे सर नो नो नो, पर मुझे मालूम है एक बार तो यस हो ही गया होगा कभी ना कभी, है ना। अच्छा, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या है, have you ever left your shoes and socks? क्या आपने अपने जो शूज है और सॉक्स है उसको हेयर एंड देयर जहां तहां फेंक दिया है, यानी कि छोड़ दिया है? Have you ever left your shoes and socks here and there, यानी कि आप स्कूल से आए कि आप स्कूल से आए और आते ही अपने जो जूते हैं और जुराब यानी जो सॉक्स है उसको जहां तहां फेंक दिया हो इस बच्चे की तरह। जैसे ये जो बच्चा आपको दिख रहा है पिक्चर में, इसने अपने जूते उतारे और इधर उधर फेंक रखा है। देखो एक शूज इधर ये पड़ा हुआ और एक इधर पड़ा हुआ है नीचे, ये देखो भाई एक जूते उसके इधर पड़े हुए, यानी कि अलग अलग इसने फेंक दिए। और जो इसके सॉक्स है ये देखो भाई उधर कॉर्नर में देखो, राइट साइड में ये देखो, और उसने सॉक्स भी अपने फेंक रखे, यानी पूरा रूम जैसा तैसा मचा रखा है गंद एक तरह से, यानी कि साफ सफाई से कोई मतलब नहीं इस बच्चे को। ऐसा पूछा जा रहा है भाई कि भाई आपने भी कभी ऐसा किया है? हम्म, जरूर कमेंट करके बताना कि आप लोग भी बदमाशी वाले करने वाले बच्चे हो या शरीफ बच्चे हो। अच्छा, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें पूछा जा रहा है have you ever played with your ball in your room? क्या आप अपने घर के अंदर, रूम के अंदर बॉल से खेलना स्टार्ट किया आपने, खेला है कभी? इसके बारे में पूछा जा रहा है। हम्म, गर्ल्स ने तो ना खेला होगा, क्या पता, लेकिन भाई बॉयज तो भाई खेलते ही खेलते हैं। जब उन्हें बाहर जाने के लिए नहीं मिलता तो वो घर के अंदर ही क्रिकेट खेलना शुरू कर देते हैं। भाई आप क्या आगे आपके बारे में बताओ भाई, आपने भी ऐसा किया है क्या कभी? ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चन है आप लोगों के बारे में, जरूर बताना मुझे उसका आंसर। और लास्ट में भाई एक क्वेश्चन और है, बस ये लास्ट है। और क्वेश्चन कुछ इस तरह से, does your room sometime look like this? क्या कभी आपका रूम, मतलब कभी कभार, मैं ये नहीं कर रहा रोज की रोज, कि कभी कभी आपका रूम भी ऐसा ही बन जाता है जैसा इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। हम्म, तो भाई इस पिक्चर को जरा ध्यान से देखो, जहां कुर्सी गिरी पड़ी है, जूते इधर उधर फेंक रखे हैं, बैग फेंक रखा है, सारा सामान बिखरा हुआ है और पूरे घर में जितनी भी चीजें हैं वो ऊट पटांग तरीके से रखी हुई है। बॉल कहीं पड़ा है, पेंसिल कहीं है, ठीक है, और बुक्स खुली पड़ी है, बैट इधर उधर पड़ा हुआ है, चेयर गिरी हुई है, यानी कि घर का पूरा नक्शा ही बदल रखा है इस रूम ने। लग ही नहीं रहा कि भाई एक अच्छे बच्चे का रूम है। क्या आप लोगों का रूम भी ऐसा होता है क्या बच्चों? अरे भाई जल्दी बताओ कमेंट करके, मैं वेट करूंगा। आप बोल रहे हो कि सर आप बताओ पहले। अरे भाई मैंने भी कभी ना कभी तो ऐसा किया ही है जब छोटा था, लेकिन अब ऐसा नहीं करता हूँ, ठीक है। तो भाई अब आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है बच्चों। चलो अब स्टार्ट करते हैं ये जो स्टोरी है, पोएम जो है, जहां पे हम एक ऐसी जगह के बारे में बात की जा रहे हैं, करेंगे जो कि बहुत उल्टा पुल्टा है, ठीक है, यानी कि जहां पे सब कुछ उल्टा पुल्टा है। इस पिक्चर को देखो, अब कहोगे सर ये क्या पानी में बस चल रही है? हाँ भाई पानी में बस चल रही है, बड़ा अजीब ही जगह है कि पानी में बस चल रही है। और बच्चे स्कूल बोट के ऊपर बैठ के जा रहे हैं, यानी कि स्कूल बस में नहीं जा रहे हैं बच्चे, स्कूल किस में जा रहे हैं? बोट के ऊपर जा रहे हैं। ऐसी ही एक जगह है जो कि कुछ उल्टी पुल्टी है, और इस जगह का नाम पता है क्या है? टॉप्सी Turvy Land. कौन सी जगह ये? कि Topsy Turvy Land, ये ऐसी जगह का नाम है भाई जहां पे सारी चीजें उल्टी पुल्टी है। ठीक है, चलो अब रीड करते हैं और समझते हैं कि भाई इस जगह में क्या-क्या उल्टा पुल्टा है। The people walk upon their head. जो पीपल है यानी कि जो लोग हैं, यानी कि ये जो आप लोग देख रहे हो जो बस में ट्रेवल कर रहे हैं और ये जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं बोट के ऊपर बैठ के, ये बच्चे यहाँ पे जो वॉक करते हैं यानी कि जो चलते हैं वो कैसे चलते हैं? हाथों से चलते हैं भाई। ठीक है, सर के बल चलते हैं, कहने का मतलब है। हम लोग तो पैर से चलते हैं, लेकिन इस लैंड में जो लोग हैं अपने सर के बल, देखो ये कैसे चल रहे हैं, सर के बल, सर नीचे होता है और पैर भाई ऊपर <laughs> आसमान में होता है, यानी कि सर और हाथ की मदद से कहीं पर ये जाते हैं, यानी कि भाई सब कुछ उल्टा पुल्टा है इस जगह में, कह सकते हो। The people walk upon their head, the sea is made of sand. Sea यानी समुद्र की बात की जा रही है, और समुद्र किस चीज का बना हुआ है? सैंड यानी कि रेत का बना हुआ है, पानी का नहीं, किस चीज का? सैंड का बना हुआ है। यूजली सैंड जो होता है बच्चों समुद्र के नीचे होता है भाई, यानी पहले सैंड होता है उसके ऊपर पानी होता है, लेकिन यहाँ पे पानी नहीं है, सिर्फ सिर्फ सैंड है, यानी कि रेत है बस। ठीक है। और the children go to school by night. O night में स्कूल में जाते हैं बच्चे भाई, आप लोग तो स्कूल कब जाते हो? जब दिन होता है। लेकिन इस लैंड में यानी कि टॉप्सी, Topsy Turvy Land जो है, इस जगह में बच्चे जो स्टूडेंट है वो स्कूल कब जाते हैं? By night. The children go to school, school by night, यानी कि वो रात को जाते हैं, दिन में नहीं जाते हैं। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। The front, the front door, the, uh, front door step is at the back. जो फ्रंट डोर होता है यानी कि जो घर है हमारा, मान लो घर का जो फ्रंट डोर होता है यानी कि घर में जो एंट्री करने की जो जगह होती है वो भाई कब कहां से होती है? बैक साइड में होती है। यानी कि इसका मतलब ये है कि घर में अगर कोई एंट्री करना चाहता है तो वो बैक डोर से एंट्री करते हैं लोग, फ्रंट गेट से एंट्री नहीं करते हैं। दरवाजे घर के पीछे की तरफ होता है, आगे की तरफ नहीं होता है। ये ऐसी जगह है। You are walking when you stand, यानी कि जब आप खड़े होगे तभी आप वॉक कर पाओगे, यानी कि चल के नहीं जाते हैं यहाँ पे लोग। अगर किसी को कहीं वॉक करके जाना है तो क्या करेगा, वो स्टैंड होकर के जाएगा। इसलिए बोला जा रहा है you are walking when you stand. जब आप सीधी खड़े हो जाओगे, सीधे का मतलब है भी कि भी सर नीचे, क्योंकि यहाँ पे सीधे का मतलब तो उल्टा हो गया एक तरह से, ठीक है। सीधे का मतलब यहाँ पे क्या है बच्चों, कि सीधे की मीनिंग यहाँ पे तो उल्टी हो गई, यानी कि सर नीचे होना चाहिए और भाई पैर ऊपर होना चाहिए। यहाँ पे तो लोग ऐसे वॉक करके कहीं जाते हैं, हम लोग अपने पैरों की हेल्प लेते हैं बच्चों, और ये क्या करते हैं, अपने सर की हेल्प लेते हैं, अपने हाथों की हेल्प लेते हैं।
You wear your head hat upon your feet. Hat यानी कि कैप की बात की जा रही है। जो कैप है बच्चों वो कहाँ पहनते हैं? पैरों में पहनते हैं। हम लोग तो पैरों में स्लीपर यानी कि चप्पल पहनते हैं, शूज पहनते हैं, लेकिन इस जगह पे यानी कि Topsy Turvy Land में जो पीपल रहते हैं, जो लोग रहते हैं, वो अपने पैरों में हैट यानी कि भी टोपी पहनते हैं, पैरों में टोपी पहनते हैं, सर में नहीं पहनते। बड़े ही उल्टे पुल्टे लोग हैं इन Topsy Turvy Land. Topsy Turvy Land जो है बच्चों इस जगह पे, जो कि टाइटल भी है आपके इस पोएम का, इसमें क्या करते हैं बच्चों कि जो लोग हैं वो Topsy Turvy Land में पैरों में कैप पहनते हैं। हम तो पैरों में शूज पहनते हैं, शूज के अलावा भी और क्या पहनते हैं, स्लीपर्स वगैरह पहनते हैं, चप्पल वगैरह पहनते हैं, लेकिन ये लोग भाई टोपी पहनते हैं। The buses on the sea, the buses on the sea you will meet, यानी कि आपको जो बस मिलेगी, यानी बस जो ट्रेवल करते हैं जिसमें बैठ के, वो बसेस आपको जो मिलेगी वो सी में मिलेगी, यानी कि बस यहाँ पे समुद्र में चलती है। किसमें चलती है? समुद्र में चलती है, रोड पे नहीं चलती है। रोड पे तो यहाँ बोट चलती है भाई, ये देखो रोड पे तो बोट चलती है और समुद्र में क्या चलता है? समुद्र में बस चलता है। बिल्कुल उल्टा पुल्टा है। आप कहोगे सर बस तो सर रोड पे चलता है। आप लोगों ने देखा भी होगा कि आपके घर के आसपास जो बस है बच्चों, बस किसमें चलता है? वो रोड पे चलता है। लेकिन इस जगह पे जो बस है वो रोड पे नहीं, पानी में चलता है बस। और जो बोट है, जो बोट है जिसे हम यूजली पानी में ट्रेवल करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे उसे भाई रोड पे यूज किया जा रहा है। देखो पिक्चर को ध्यान से एक बार फिर से, ठीक है। ये बच्चे रोड पर स्कूल बोट में बैठ के अपने स्कूल जा रहे हैं। और स्कूल कब जा रहे हैं? नाइट में जा रहे हैं, डे टाइम में नहीं जा रहे हैं, नाइट में जा रहे हैं, है ना उल्टी पुल्टी जगह। सब लोग दिन में स्कूल जाते हैं और ये बच्चे रात में जाते हैं। आप लोग स्कूल किसमें जाते होगे? बस में जाते होगे, लेकिन ये बच्चे बोट में जाते हैं। और तो और जो बोट है वो पानी में नहीं, रोड पे चलता है, <laughs> है ना उल्टा। जो कि बोट हम लोग पानी में चलाते हैं, ये रोड पे चला रहे हैं। और जो बस है बच्चों, बस पानी में चल रहा है, है ना सब उल्टा पुल्टा। इसलिए इस जगह का नाम क्या है? कुछ अलग ही नाम है भाई, Topsy Turvy Land. यानी कि जो पीपल Topsy Turvy Land में है वो अगर उन्हें बस चाहिए होती है वो सी के सी में यूज करते हैं बस। While pleasure, while pleasure boat are planned to travel up and down the street of TopsyTurvyLand, यानी कि Topsy Turvy Land में अगर किसी को ट्रेवल करना हो, यानी कहीं पे भी जाना हो, ट्रेवल अप यानी जाना हो, डाउन यानी कि वापस आना हो, तो वो लोग क्या करते हैं, बस में जाते हैं। और बस कहाँ मिलती है उनको? सी में मिलती है। और बोट कहाँ मिलती है? बोट तो भाई रोड पे मिलता है, यानी कि उल्टा पुल्टा है इस Topsy Turvy Land में।
You pay for what you never get, यानी कि अगर आप किसी चीज के लिए पेमेंट करते हो बच्चों, ठीक है, हम लोग किसी चीज के लिए पेमेंट करते हैं तो वो चीज हमें मिल जाती है। हम दुकान पे जाते हैं, कुछ भी हमें परचेस करना होता है तो हम उसे पे करते हैं, पैसे देते हैं और बदले में हमें सामान मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप किसी चीज के लिए पे करोगे, पैसे दोगे, तो यू विल नेवर गेट, यानी कि आपको कभी नहीं मिलेगा। अगर आपने कुछ पेमेंट कर दी तो पेमेंट करने के बदले आपको वो सामान नहीं मिलेगा। आई थिंक, अब देखो जो पोइट है, पोइट आपसे कह रहे हैं कि I think it must be grand, ये बहुत बड़ी बात है भाई, ये तो बड़े अजीब सी बात है, बहुत मजे की बात है। For when you go you are coming back, लेकिन जब आप जाते हो कहीं, व्हेन यू गो यानी कि आप कहीं जाते हो, एक्चुअल में आप जाते नहीं हो, वापस आते हो। यानी कि अगर आप स्कूल के लिए जा रहे हो तो आप स्कूल नहीं पहुंचोगे, उल्टा घर आ जाओगे, ऐसा भाई बोला जा रहा है इसमें। For when you go you are coming back, यानी कि यहाँ पे क्या होता है, जब गो की मीनिंग क्या है, जाना, बट यहाँ पे गो की मीनिंग क्या हो गया, अब गो का मतलब जा नहीं रहे हो आप, कमिंग बैक यानी कि आप कहीं से लौट रहे हो इन Topsy Turvy Land, यानी कि Topsy Turvy Land एक ऐसी जगह है जहां पे भाई सब कुछ उल्टा पुल्टा है। जो लोग हैं जो यहाँ रहते हैं वो भाई अपने हाथ और सिर यानी हेड के की को यूज करके कहीं ट्रेवल करते हैं। हैट यानी जो उनका कैप है बच्चों, उस कैप को कहाँ पहनते हैं, पैरों में पहनते हैं, सर पर नहीं पहनते हैं। और ट्रेवल करने के लिए अगर उन्हें कहीं जाना होता है तो वो बोट को यूज करते हैं, बस को यूज करते हैं। और दोनों जो चीजें, जो बोट है, अगर किसी बच्चे को स्कूल जाना है वो बोट में जाता है, कैसे, रोड पे तो बोट चलती है और पानी में बस चलती है, है ना। सब कुछ उल्टा पुल्टा है भाई इस Topsy Turvy Land में। तो बच्चों कैसी लगी आपको ये छोटी सी स्टोरी वाली पोएम, मुझे जरूर बताना। Topsy Turvy Land आपको पसंद आया या नहीं आया जरूर बताना। जहां पे सारी चीजें उल्टी पुल्टी चल रही है भाई, हाँ, बस तो भाई पानी में चल रही है, बोट रोड पे चल रहे हैं, ठीक है। तो कमेंट करके जरूर बताना आपको कैसी लगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। सेकंड पार्ट जब मैं लाऊंगा तब इसमें हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो अभी हम लोग कर रहे हैं इसका फर्स्ट पार्ट ही। फर्स्ट पार्ट में हम लोग सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं और एक्चुअल में जो स्टोरी है या उसके पीछे कंटेंट क्या है बच्चों, वो सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही, बाय बाय। पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो या, और बेल आइकन जरूर प्रेस करो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके, ठीक है बच्चों। और हाँ, स्क्रीन पे कुछ और वीडियो आ रही है जिसे टच करके आप बाकी वीडियो देख करके रिवीजन कर सकते हैं अपनी क्लास की वीडियो को, ठीक है। चलो बच्चों बाय बाय, आज के लिए इतना ही है। और हाँ भाई, जाते जाते कहूँगा, जो क्वेश्चन पूछा था ना शुरू में, उन सारे क्वेश्चन का, किस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं, अरे भाई याद करो, ये जो स्टार्टिंग में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा था, इन सारे क्वेश्चन का आंसर जरूर देना मुझे कमेंट करके, ठीक है। वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, ठीक है बच्चों, बाय बाय।